किसान भाइयों, आज मैं फूल गोभी के किचन गार्डन में हूँ। और किचन गार्डन तो आप जानते हो कि अपनी ज़रूरतों हमें जो चाहिए उसके बारे में आ, जो हमें किचन में चाहिए, जो हम जिसके बारे में हम सोचते हैं कि हमें अच्छा लगता है या जिसे कुक करना अच्छा लगता है, तो यहाँ पे आज मैं किचन गार्डन में हूँ। और ये फूल गोभी का की डिफरेंट डिफरेंट जो स्पीसीज है कह सकते हो, जैसे फूल गोभी कुल की, उसकी उसी की फैमिली के, तो उसको यहाँ लगाया गया है। मैं यहाँ पे आपको बताने, जैसे पहला बंद गोभी लगा हुआ है, उसके बाद फूल गोभी है, फिर ब्रोकली है, ब्रोकली की दो तीन वैरायटी इसमें लगी है, उसके अलावा गांठ गोभी है। और इस तरह से साथ में आपने देखा यहाँ पे कि थोड़ा बहुत गांठ गोभी भी है, एक एक क्यारी इन्होंने लगाया है। और किचन गार्डन का मेन हमारा मकसद यही होता है कि फैमिली के अनुसार जितनी हमारी बड़ी फैमिली है और जितना हमारे पास एरिया अवेलेबल है उसके अनुसार सब्ज़ी का उत्पादन करना। तो आज हम इसको देख रहे हैं और यहाँ पे हम सबसे पहले जो बात करेंगे वो है जलवायु वगैरह की बात तो हम ज़्यादा नहीं करेंगे, क्योंकि फूल गोभी एक ऐसी सब्ज़ी है जिसको हम कह सकते हैं ठंड से लेके गर्मी तक सभी में उगाया जाता है। और इसकी शुरुआत जो होती है अगर वर्ष में कहें तो मोस्टली मार्च अप्रैल के बाद शुरू हो जाता है। अप्रैल में इसकी पहली पनीरी डालते हैं जो बहुत ही अर्ली होता है। और ये जो किस्में हैं कुछ स्पेसिफिक किस्में हैं, खासकर इसमें हाइब्रिड तो नहीं है लेकिन कुछ देसी है जिसको हम लगाते हैं। और ये हाई टेम्परेचर पे जैसे तीस पैंतीस चालीस डिग्री टेम्परेचर को सर्वाइव पे परफॉर्म कर सकता है। तो वो जो किस्में हैं वो मैंने लिख दिया है। ये सारी किस्में जो हैं इसको हम गर्मियों में शुरुआत में लगा सकते हैं। तो अप्रैल के महीने में जो पनीरी लग जाती है मोस्टली उसकी ट्रांसप्लांटिंग जुलाई जून मई अप्रैल में मई में हो जाती है। और जून मई जून के बाद लास्ट में जा कर के जून के लास्ट में या जुलाई के फर्स्ट वीक के आसपास में इसकी हार्वेस्टिंग हो जाती है। फूल बहुत छोटे-छोटे होते हैं, मीडियम साइज़ के, ढाई सौ से लेकर के सात सौ ग्राम तक का फ्लावर होता है। बट ये कॉस्टली बिकता है, इसका रेट पचास रुपये से लेकर सौ रुपये किलो तक मिल जाता है। उसके बाद हम जो मई में नर्सरी डालते हैं, जिसकी तैयारी जून में हो जाती है, और जून में वाली फ़सल को जून, जुलाई, अगस्त में, जुलाई के लास्ट या अगस्त के लास्ट तक इसकी हार्वेस्टिंग चलती है। इसमें फूल का साइज़ मीडियम साइज़ का हो जाता है और ये ये वाली किस्में हैं जिसको आप लगा सकते हैं। और उसके बाद अगस्त का जून, जुलाई में जो है, जून के लास्ट में करीब या जून के फ़र्स्ट वीक से लेकर के थर्टीएथ तक कह लीजिए, अंतिम तक तो हम बरसाती किस्म लगाते हैं। जैसे कुछ हाइब्रिड किस्में भी आ जाती है, मेघा है, बरखा है, तो वो किस्में हैं या और भी जो किस्में हम लिख रहे हैं इसमें से कुछ किस्में आ जाती है, इसको भी हम इसी समय लगाते हैं। और ये किस्में, किस्मों का साइज़, ये इसका फूल का कलर वाइट होना शुरू हो जाता है। नॉर्मली जो मैंने पहले दोनों जो बताए उसमें फूलों का कलर थोड़ा सा पीलापन लिए हुए हल्का सा होता है, क्योंकि सूरज की रोशनी डायरेक्टली पड़ती है और बहुत कम किस्में हैं जो हाई टेम्परेचर पर अच्छा परफॉर्म करता है। तो ये किस्में हैं जो मोस्टली कर जाता है। उसके बाद आ जाती है आपको बरसात वाली, इसमें वाइट होना शुरू हो जाता है। तो जो जुलाई में लगाते हैं, अगस्त हार्वेस्टिंग हो जाती है अगस्त सितंबर में। फिर अगस्त में, जुलाई अगस्त में जो लगाते हैं इसको सितंबर अक्टूबर नवंबर में हार्वेस्टिंग होती है, तीन महीने की क्रॉप हो जाती है। फिर अक्टूबर में जो लगाते हैं वो स्नोबॉल किस्में हम लगाते हैं, जिसको हम जो बिग साइज़ का दो किलो ढाई किलो तक का फ्लावर होता है और उसका फूल भी आपने देखा होगा कि एक तरह से पत्तों से ढका होता है। तो ऐसे बहुत सारी किस्में हैं जो मैं आपको दिखा बता रहा हूँ। तो फूल गोभी को लगाने के लिए आपको थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा कि फूल गोभी में क्या होता है कि टेम समय के अनुसार आपको किस्मों का चुनाव करना पड़ता है। इसमें आप लापरवाही अगर करेंगे तो आपको प्रोडक्शन में आपका असर करेगा। सपोज आपने अर्ली किस्म को, जो अर्ली वैरायटी है, उसको आपने लेट लगा दिया तो उसमें क्या होगा, बटन टाइप के फ्लावर आने शुरू हो जाएंगे, यानी छोटी-छोटी गोभी लगेगी। पौधा हो सकता है बड़ा हो जाए, लेकिन उसको बटनिंग कहते हैं, छोटे बटन टाइप के फ्लावर बनेंगे, कर्ड जिसको बोलते हैं, और वो आपके लिए नुकसानदेहक होगा। तो इसलिए अर्ली किस्म को कभी लेट नहीं लगाना चाहिए। और जो लेट लगने वाली किस्में हैं, जो अगर अक्टूबर वगैरह में लगती है, उसको अर्ली लगाएंगे। अगर आपने नर्सरी आपको गलत मिल गया या आपने सीड गलत सेलेक्ट कर लिया तो उसका जो फ्लावर होगा वो फ्लावर तो बनेगा, लेकिन उसमें पौधे की जो बढ़वार तीन से चार महीने तक उसके पौधे की बढ़वार ही होती रहेगी। बहुत पत्ते बहुत बड़े-बड़े भी हो जाएंगे। और उस कंडीशन में आपको क्या होगा कि जो क्रॉप तीन महीने में तैयार होनी थी वो छः महीना भी लगा सकता है। तो इसको हम एक तो लेट को हम अगर अर्ली लगा दिया तो बटनिंग हो गया, और अर्ली को अगर लेट लगा दिया अर्ली को अगर लेट लगा देंगे तो बटनिंग हो जाएगी। लेट को अगर हम अर्ली लगा देंगे तो पौधे की बढ़वार बहुत बड़ी ज़्यादा हो जाएगी और फ्लावर लेट से आएगा। तो दोनों के दोनों कंडीशन में कॉलीफ्लावर में खासकर फूल गोभी में ये समस्या आती है। अब जहाँ तक बंद गोभी का है, बंद गोभी में बहुत सारी किस्में हैं। बंद गोभी में किस्मों का चुनाव अगर आप खाने के लिए लगाते हैं, खाने के लिए मतलब अपने यूज़ के लिए, तो आप बिग साइज़ का बंद गोभी जैसे गोल्डन एकर है, प्राइड ऑफ इंडिया है, इस टाइप के वेराइटी आप जिसकी साइज़ दो किलो ढाई किलो तक बंद गोभी हो जाती है। देसी किस्में हैं, बहुत अच्छी पूसा की निकली हुई है, इसको आप लगा सकते हैं। पूसा अर्ली ड्रेम हेड, बहुत सारी किस्में हैं जो आपको मैं बता रहा हूँ। लेकिन बंद गोभी में जो नॉर्मली अगर मार्केटिंग के लिए करना चाहते हैं तो बंद गोभी में हमें वो वाली किस्मों को चुनाव करना पड़ता है जो किस्में जिनका हेड साइज़ जो है वो एक किलो, साढ़े सात सौ से एक किलोग्राम तक का होता है। तो इसमें जो बल्ब का हेड का साइज़ है वो कॉम्पैक्ट रहना चाहिए, यानी उस फ्लफी नहीं होना चाहिए, सॉलिड हो, एकदम टाइट होना चाहिए उसका हेड। तो ये किस्मों का चुनाव लोग खास करके करते हैं। तो ऐसे बहुत सारी किस्में हैं जो थोड़ी कॉम्पैक्ट आती है, जिसका, जिसमें, जिसका जो साइज़ देखने में छोटा ज़रूर होगा, वज़न उसमें ज़्यादा होता है, पत्ते के बीच में गैप कम होता है। तो इस तरह की वैरायटियों का सिलेक्ट करना चाहिए क्योंकि लोगों की रिक्वायरमेंट उसी के अनुसार होती है। बहुत सारी किस्में ऐसे हैं जो साइज़ बहुत बड़ा दिखने को लगेगा लेकिन उसका अंदर में गैप होता है, एयर स्पेस ज़्यादा होता है पत्तों के बीच में, तो उसमें क्या होता है उसका वज़न थोड़ा कम होता है। तो इस तरह के किस्मों का चुनाव करें। दो चीज़ें मैंने बताई। अब ब्रोकली की बात मैं करता हूँ कि ब्रोकली उसी समय आप लगाएँ जिस समय ब्रोकली को आप, ब्रोकली की एक ही टाइम ट्रांसप्लांटिंग होती है, तो मोस्टली अक्टूबर के महीने में आपने ट्रांसप्लांट करना है। अक्टूबर की ट्रांसप्लांटिंग जो ब्रोकली की होगी वो आपको अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर के आसपास में आपको ब्रोकली मिलना शुरू हो जाएगा। तो इसमें तीनों चारों वैरायटी जो है, वैसे तो येलो कलर की है, पर्पल है, ग्रीन है और मोस्टली ये तीन ही होती है। और एक रोमन स्काया जो रोमन स्काया जिसको बोलते हैं वो भी ब्रोकली में होती है और इसको फ्रेश खाया जाता है। जहाँ तक गांठ गोभी की बात है, जिसको हम टेंडर, जिसकी गांठ बनती है, आपने देखा होगा कि गांठ जो है हरे रंग का या पर्पल कलर का बनता है और ज़मीन से ऊपर बनता है। गांठ का साइज अलग होता है और उसको थोड़ा सा छील करके खाया जाता है, जस्ट लाइक सलगम की तरह, लेकिन सलगम तो ज़मीन के अंदर होता है और ये ज़मीन से ऊपर होता है। तो ये ब्रोकली ये जो है गांठ गोभी, इसको ये भी हमारा वन टाइम ही को का करीब करीब लगाते हैं, यानी कि अक्टूबर में अगर इस सितंबर अक्टूबर में इसकी ट्रांसप्लांटिंग हो जाए तो तीन चार महीने की क्रॉप होती है, उसके बाद अच्छे साइज़ का नॉब्स मिलता है। जहाँ तक प्लांटिंग डिस्टेंस की बात है, फूल गोभी में forty five into forty five या फोर्टी फाइव इंटू सिक्सटी से कम नहीं डिस्टेंस रखना चाहिए। बंद गोभी में भी forty five into forty five पे आपका चल जाएगा। ब्रोकली में भी forty five into forty five centimetre पे पौधे चल जाएंगे, अच्छे ग्रोथ करेंगे। गांठ गोभी में थर्टी बाई थर्टी सेंटीमीटर काफ़ी इनफ होता है उसका स्पेस, तो आप इसको लगा सकते हैं।
जब अगर कभी बरसात का मौसम हो और कई बार किचन गार्डन या हमारे खेतों में समस्या हो कि हमें टाइम नहीं मिल रहा पौधे को लगाने का तो ऐसे आप हल्का सा गुड़ाई करके जब टाइम मिले तो और बिना खेत की तैयारी के आप उसको ट्रांसप्लांटिंग कर दीजिए ताकि पौधे आपको आसानी से लग जाएँगे। और जब मौसम सूखा होगा या खाली हो जाएगा, जब बारिश कम होगी तो अल्टीमेटली आपको उसमें मिट्टी वगैरह चढ़ाने का टाइम मिल जाएगा। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए। बाकी सीड रेट वगैरह है 300 से 500 ग्राम सीड करीब ग्राम पर हेक्टेयर की आवश्यकता फूल गोभी वगैरह में पड़ती है। नर्सरी के लिए हम आपको कई बार कह चुके हैं कि नर्सरी इसकी लाइन सोइंग करनी चाहिए, हेल्दी नर्सरी होनी चाहिए। डिजीज़ जहाँ तक की बात है, जो हम अर्ली कॉलीफ्लावर लगाते हैं, लेट कॉलीफ्लावर या गोभी वर्गीय सब्जी की कोई भी सब्जी लगाते हैं, उसमें नॉर्मली फूल गोभी में ज़्यादा समस्या तो नहीं आती है। बंद गोभी में कई बार जो ये कैबेज बटरफ्लाई है उसकी समस्या आ जाती है, इसके पत्तों को खाने वाला, तो वो थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। उसके लिए नीम का तेल का स्प्रे आप अपने किचन गार्डन में करते रहें, नीम केक का आप इस्तेमाल करेंगे तो बहुत बढ़िया चलेगा। तो ये थोड़ा सा आपको बताना था फूल गोभी के बारे में। अगर आपको और ज़्यादा कैसे इसका कल्टीवेशन करते हैं, क्यों करते हैं, वो सारे प्रश्न अगर आप, आप लिखेंगे तो डेफिनेटली मैं इसको जवाब दूंगा। समस्या जो होती है वो एक समस्या आती है, वो है आपका ब्लैक रॉट का या स्टेम रॉट का, ये जो कैबेज में खास करके आता है, पत्तों पत्ते सूखने लगते हैं, पत्तों पे अजीब टाइप का जो ग्रोथ होता है और पत्ते बाहर से सूखना शुरू होता है, भी आकार में उसकी जो पत्ते जो सूखते हैं, तो वो थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए कि उसमें वो बैक्टीरिया के कारण होता है। और इसके लिए जेंथोमोनास, इसके लिए आप स्ट्रेप्टोसाइक्लिन वगैरह का स्प्रे करते रहिए। नॉर्मली फूल गोभी में बहुत सारी बीमारियां नहीं आती है, कीड़े का प्रकोप भी शुरुआत में कम आता है। जो होता है वो मार्च के फरवरी मार्च के फरवरी के वाली क्रॉप में आती है, जब जो दिसंबर में लगाई जाती है उसमें थोड़ा कई बार एफिड वगैरह की समस्या आ जाती है। तो इस समय के क्रॉप में जो नॉर्मल सीजन में चलता है उसमें समस्या कम आती है। अगर इंटरक्रॉपिंग की बात करें तो इसमें हम जो है मूली को लगा सकते हैं। तो किसान भाइयों, आज मैं यही किचन गार्डन से आपको दिखा रहा था कि अगर आप फूल गोभी लगाना, अपना किचन गार्डन को लगाना चाहते हैं तो ये इस तरह का आप कॉलीफ्लावर कैबेज, इसमें गुड़ाई, तीन गुड़ाई ज़रूरी है। कैबेज में, कॉलीफ्लावर में गुड़ाई बहुत ज़रूरी है। नाइट्रोजन का रिस्पॉन्स है, स्प्लिट डोज में दो बार नाइट्रोजन ज़रूर देना चाहिए, अदरवाइज़ गोबर की खाद सबसे महत्वपूर्ण है। Thank you.